वेलकम सिंप्रिफिकेशन इस वीडियो एपिसोड में आप समों का स्वादत है S.B.I. Clark 2018 के अभियान के तहद S.B.I. के प्रीबियस येस में आई वी कुश्चिन्स को हम दों लगातार स्वादत कर रहे हैं आज हमने प्रीबियस येस के S.B.I. Clark के सिंप्रिफिकेशन के कुश्चिन्स को लिया है ये एक सेट है बहुत सुन्दर है आप इंज्जॉई करेंगे आईए देखी फर्स्ट कुश्चिन है एक तो कि ये कुश्चिन होता है इसे सॉल्व करते हैं दूसरी बात है जल्दी से सॉल्व कैसे करें आप इन कुश्चिन्स को देखते रहें और क्या दिखा ये बताएं कुश्चिन का एक मैक्रो व्यू होना चाहिए मुझे जो दिखाई देता है पहले वो दिखाई देता है ऐसे is equal to 4.5 into 3.6 by 0.9 into 0.5 ये दिखता है का मतलब साफ है साफ है साफ है साफ है ये स्क्वार है यानि की कुश्चिन माव is equal to 6. प्लस मानिस 6 होता है लेकिन options कहता है none of these नहीं है नहीं तो मैं तो none of these कहता है क्योंकि स्क्वार रूट लिया गया 36 का इसका इंसर वर 6 अब सवाल है ये कैसे हुआ ठीक है ये डी अंसर हुआ देखी कैसे हुआ बताता हूं ये तो आप देख रहे हैं हम ने इसे ऐसे समझा ऐसे समझा ऐसे समझा ठीक है फिर अगली बार हमने इसे ऐसे समझा ऐसे समझा 4.5 इंटो 3.6 0.9 इंटो 0.5 इसे मल का कोई मतलब नहीं ये 45 खत्म और ये हुआ स्क्वार रूट अफ 36 दाट में 6 प्लस मैनस होगा क्यों यहां पर option कहता है कि कि मैनस छोड़ देजिए option कि इसारा करता है सो हमने 6 लिया ठीक है यह समझ गया है इसके बाद आईए second question second question क्या है बहुत संदर तरशान है ऐसे तो मैं detail बताऊंगा लेकिन पहले मैं short में करूँगा इसके बाद detail इसमें मुझे जो देखता है वो मैं बताता हूं मुझे देखता है 1 and 1 by 5 मुझे देखता है 7 minus 6 यानी 1 मुझे देखता है plus 1 by 6 and minus 1 by 7 7 देखे तो ये plus और ये minus किया तो ये ये plus किया तो minus ये मुझे देखता है अब आप देखे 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 7 6 1 1 by 42 ये मुझे देखता है मुझे 2 देखता है और अगली बार 2 plus 42 and 5 47 by 210 देखता है यानी कि 2 and 47 by 10 is answer सवाल है कैसे देखे मैं बताता हूं सबसे पहली बात है कि हमने 4 और 3 का calculation कर लिया देखे ये like है 5 ऐसे ने हमने ऐसा किया ये काम यहाँ पर मुझे पसंद रही है ये हमें दिखा कि 4 minus 3 और ये हमें दिखा ऐसे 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 तो क्या इसे 1 plus 1 by 5 न कहेंगे न कहेंगे न कहेंगे ये फस पार्ट है ठीक है इधर वाला इसका सेकंड पार्ट क्या है सुनिए ये minus 5 and 5 by 6 है न और plus 6 and 6 by 7 ये है न हम लोग इसको minus 1 by 6 देके plus 1 by 6 लिखते थे हैं और इसे plus 1 by 7 देके minus 1 by 7 लिखते हैं ऐसा क्यों करते हैं क्योंकि minus 6 हो जाता है और ये plus 7 हो जाता है यानि 1 and 1 by 42 और इन दोनों का जो calculation है वो हमें दिखता है 2 plus 1 by 5 plus 1 by 42 42 42 42 ऐसे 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 यानि की यानि की यानि की 2 and 47 by 210 जो हमने पहले नीचे बनाया था ये पूरा calculation इसका एक बड़ा भाग मन में होता है और अफ़गर इतना ही होता है मेरे ख्याल से आपको सौज में आपर रहोगा है आईए इसके बाद third number question क्यों जाते हैं third number question क्या है देखते हैं 11 by 51 of 13 by 15 of 17 by 19 of what is equal to 286 by 3 कैसे करते हैं पता है देखिए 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 17 ये 3 times कटता है उड़ जाता है होगा कि नहीं होगी ये पताता है कि ये 13 या 11 इसे डिवाइड करेगा 11 डिवाइड कर रहा है न 11 से डिवाइड करते हैं और 13 से भी 2 times बस ये है ना 15 into 2 30 होता है कुष्चन मा के जिक पड़ो 19 into 30 बोलेंगे कि नहीं 570 अंसर बेद अंसर बी बोलेंगे ठीक है मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा आईए अगले कुष्चन के उचलते हैं जो next question है fourth number fourth number question क्या है square root of 1600 plus square root of 576 is equal to square root of question mark 1600 का हम लोग जानते हैं 40 और this is 24 यानि 64 यानि question mark is equal to 64 square इसे two digital number के square के रूप में break कर सकते हैं या 50 base मान सकते हैं 50 base अगर मानेंगे तो अगर आपको base rule half of the base याद है तो plus 14 है 78 यानि 3900 3900 तो हुगा और 14 का square 196 ये 1 अगे हां हुआ answer half of the base basic calculation का जो part है उसे आप देख लेंगे लेकिन हो सकता है half of the base आपको पता ना चले न रहे तो आप गोलेंगे 2 digital number का square this is P, this is A P square, 4 square, 16, 6 लिखा 1 क्यायवर 2 AB, 6 into 4 24 क्यायवर, 2 AB, 48 and 1, 49 4 रहा क्यायवर 6 square, 36 and 4, 40 इस से एक में ये answer हुआ, B फिक है, आईए इसके बाद 5 नमबर कुश्चन देखिए, 5 नमबर कुश्चन क्या है पूर्टन में कर लिए, आपके बाद कुश्चन बहुत सुंदर कुश्चन है एक आपका overall look होना चाहिए कि आखिर कुश्चन क्या है हाँ आप तक तक कुश्चन देखिए समझने का प्रयास कीजिए कि ये क्या है मुझे क्या दिखता है पता है decimal के right side का part एक बार में दिखता है decimal के left side का part एक बार में जब right side का part हम लोग देखते है तो हमें दिखता है कि question mark तो ठीक है उदर जाएगा इसको solve कर रहा है तो इस 39 decimal के right side ये 4, 38 ऐसा क्यों ने लिखें और इससे 1 लेकि इससे दे दे तो 8, 17, 9 मतलब 3, 3, 6, 44 is the answer 6, 44.3 it is the answer it is the answer इतना ही calculation है नहीं समझे दरसल हमने क्या किया decimal के बाद वाले part को एक तरफ लिया यानि 0.34 minus 0.43 और ये इदर आया हमाज लिए 0.39 उसनमा कुदा है ठीक है ये प्लस है ठीक है अब ये क्या लिखता है हमें तो क्या 0.38 इसका value न लिखें न लिखें और जो दूसरा part है 8, 78 दरसल हमने क्या किया इससे लिखता नहीं हूँ ऐसे लिखता हूँ जो नहीं हमने बनाया इससे 1 लिखें से देता हूँ लेकिन ऐसा क्यों करता हूँ ऐसा इसलिए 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 ये 300 होगा और 600 यानि 644 होगा तो एक ये part है दूसरा ये part है दोनों मिलके 644.38 होगा कि नहीं ठीक है आई इसके बाद हम लगो next 6th number question की हो चलते है देखिए 6th number question 6th number question 1.64 plus 0.64 plus 0.064 minus 0.8 minus 0.08 is equal to what यह यहां से यहां से फिर से एक बाद दिखाता हूं हटा देते हैं तो यह गवा और answer 1.464 answer 1.464 B is the answer यही rough work है ऐसे ही exam hall में आपको react कर रहा है नहीं समझे इसी को मैं बताता हूं कि दरसल यह वाला जो portion है न इसको और इसको हटा देते 8 पैसे देना और 80 पैसे देना है तो करना 60 पैसे दे जाए न और 20 पैसे मैं यहां से देता हूं इससे 1.4 बचेगा finally क्या बचता है बता 1.4 plus 0.064 तो क्या यह 1.464 न होगा answer न होगा बोली ठीक है यह था हमारा 6 तंबा कुष्चन इसके बाद यह 7 तंबा कुष्चन 7 तंबा कुष्चन है सामने लिखा है कुष्चन दो लिखाई हुआ है क्या है इसमें हमें जो देखता है 7 तंबा में देखिए ओगरो 40% of 1476 यह 1 पार्ट है 25% of what is equal to this तो यह और यह पार्ट दो पार्ट को साल्ब करना है 40% of this एक्साम होल में जो आपका रेक्शन होगा वो ऐसे होगा 150, 300, 600 minus 2.4 40, 96 9.6 यह रेक्शन होगा आपका एक्साम होल और 20 से दिवाइड करना है तो 1200, 646.65 646.65 और इसे देखी यह तो कैंसे फिर से मैं करके दिखा जोगा तो यह क्या होगा 56.25 25% of what is equal to this यानि 1 4th है किसका 56 का डबल 112 का डबल 224 4 on this 225 this is the answer 225 is the answer B is the answer यह एक्जाम होल में आपका रेक्शन होगा यह समझे देखे हमें 40% लेना है हमने 1 ऐसे कहा 10% into 4 okay plus 25% of what कहा है is equal to इसे हमने कहा इसे हमने क्या किया 10 से दिवाइड कर दिया तो 129 3.3 by 2 ऐसा होगे अब देखे हम लोग क्या करते हैं इसको दरसल ऐसा लेते हैं कि 150 50 minus 2.4 ऐसा करने से यह 600 हो जाता है और यह minus 9.6 हो जाता है इसे हम लोग 1292 बोलते हैं और 1.3 बोलते हैं इसा करने से 646 हो जाता है और यह 0.65 हो जाता है 2 से डिवाइट करने कर और आप समझ रहे हैं यह क्या होना है यह add होना है तो इसे 0.4 इसे निकाल के से दे दीजिए 10 हो जाता है 56.25 25% of what is equal to this यहनी कि this का मतलब 56.25 into 4 चपन कटबल 56 कटबल 112 कटबल 224 और यह विरकर के 225 होगा की नहीं B is the answer मुले simplification के इस episode में आपने enjoy कि नहीं आगे हम लोग तेर सारे questions करते रहेंगे लेकिन अब तक मेरे पूरे वीडियो संग्रह में बहुत बहुत questions बहुत बहुत वीडियो के रूप में एक कत्रित हो चुके हैं आप उनका बार बार चितना संभवो प्रैक्टिस करें All the best झाल